हाई अब हम डिसकस करेंगे लेटस सी बुक के चैप्टर नमबर 16 के उपड़ जिसका के नाम है को सीखने का जो सबसे थम डूल होता है तो दुनिया की किसी प्रोग्रामिंग को सीखने के अंदर बिल्कुल भी कोई अर्चन नहीं आती है आप सामने तो चैनल को सब्सक्राइब जुरू करें अब चैप्टर नमबर 16 के उपर आगे बढ़ने से पहले हम एक रिकाप कर लेते जीरो वन गैटिंग स्टाटेड विट से जिसके अंदर की डिफैंट दे रूट्स और सी प्रोग्राम सी प्रोग्राम को लिखने के कौन-कौन से रूट्स को में फॉलो करना पड़ता है वह सारा हम चैप्टर नमबर टू के अंदर हमने डिसक्स करा है किस तरीके से वेरिय बात है जब भी हमारे पास में प्रोग्रामिंग करते हैं तो आपके पास में दो आगए या तो इसको काम करना करने के लिए हमें चूज करना पड़ता है कि पर्टिक्लर च्वाइस को उस चेखें पर जो काम आता हो तो हो तरी डिसिजिएं कंट्रोल इंस्ट्रेंशन जिनक हमने मुटकर डिसकेंवर के अंदर चैप्टर नमबर फाइब लूप कंट्रोल इंस्ट्रेंशन हमारे एक प्रोग्राम के अंदर की पाटिवल फॉंक्शन के अंदर पता लगें के मुटिकिल अब और हम क्या करेंगे यह की जो बार ब़ूप करने के लिए हमको इकूद करन इट्रेशन के बारे में डिसक्स करना था चैप्टर नमबर 6 के अंदर चैप्टर नमबर 6 के अंदर चैप्टर नमबर 7 था अब अगर अगर हमारे पास में के अंदर ऐसा सिच्वेशन के लिए पार बार परफॉर्म करवाना पड़ता हुए मुझे तो अलग से नाम देते हैं फंक्शन चैप्टर नमबर इसे लेंगेज्ट के अंदर किस तरह कि आपके प्रोग्राम के अंदर किस तरह का वारे को डिखलय करना के सब्सक्राइब करते हैं चेप्टर नंबर नाइन के देरें और यह अगर कोई प्रोग्राम ऐसा है या फंक्शन एसा है जो खुद ही खुद को को करता है तो उसके बोलते हैं रिकार्जर्ण प्रोग्राम जितने भी प्रोग्राम डिपारे कर चुकते बारे में चैप्टर नमब्स के लिए वांबन डियुटराइब डब से अंदर शोर और से इंदर करता है अगर हमें उसका वेरिन निकालना हो कि अगर उससे ज्यादा इस तो कौन-कौन से ये सब हमने डिश्कस्न गढ़ाता है चेप्टर नुमबर 11 के अंदर एक डेटा एक डेटा नाम होता है उसके साथ में एक और चीज होती है उसको बोलते हैं स्टोरिज क्लासे मतलब होती है कि आपकी जो मेमोरी है कम्प्यूटर के स्टोरिज के अंदर किस तरीके से अलोकेट हो रही है इस्टोरिज क्लासे कितनी फ्रिक्वेंटी के ओपर या कितनी एफिशेंसी के साथ में आप उस पर्टिकुल वेरियबल को एक्सेस कर सकते हैं चैप्टर नमबर ट्वेल तक सी पर्टिकलर बेसिक पार्ट जो तक खतम हो जाता है चैप्टर नमबर थर्टीन से स्टार्ट होता हमारा डेटा चेक्कर वाला पार्ट कि किस तरीके से जो हमारे पास इंटेज टाइप का वेरियबल है अगर हमारे पास मुल्टिपल डेटा टाइप मुल्टिपल वेरियबल से जोज करते हैं वह हमने यूज करा है अब एरे के अंदर डैमेंशन होती वन डी टू डी त्री डी मतलब किस तरह का रहे हैं वह हमें डिसक्टर नमबर थर्टेन के अंदर तो सिंगल बंडी एरे चै क Sicherheit फिर्टेन के अंदर कराता हमने डिसक्टिंग की ऑलता है।as इसे ही multi-dimensional या फिर multiple strings को किस तरीके से tackle करते हैं वो chapter number 16 के अंदर करें तो हम यह ध्यान रखना होगा कि chapter number 16 के पर जब हम जा रहे है multiple strings को handle करने के लिए तो हम यह सारा concept ज्यान में होना चाहिए कि chapter number 14 के अंदर हमने 2D array को किस तरीके से use कर रहा था क्विक्या होता तो obsession क्या होता क्ल्क्शन ओप character array कर स्थिंग क्या है can function is one dimensional array by a नल जब character ऐसा होता कि जिसका last character उसके अदर js plusieurs यृ यृटे ता वह string का रुप ले लेता करते हैं तो बाइट हो जाता है एच के डीट टाइप जो डेटा होता है उसका वन बाइट इस्टोर होता है तो अगर आप कि तरी के करते हैं कि जयासे कि जिसम नॉर्मल इससा होगि कि टैकर कैüsthalten टैक वीडेयोपीट एसको डबल कोर्स कंदा एक जासे आप स्ट्रिंगे सब्सक्राइब इसके साहें कर देता है और करता है कि लेंड के साथ में और पडिक है लेकिन लास्ट करेक्टर नहीं होता है अगर हम को स्ट्रिंग के तरह इसको एकसे करना है तो अब बात करते हैं कि अंदर करते हैं जैसे कि सिंगल को डिकले करने का प्रोसेस क्या होता है नोर्मल डबल कोट्स के अंदर लिख दिया तो अब जब हमने टूडी एरे इंटेजर टैप को बढ़ाता है या पर नूमेरिकल एरे के उपर डिसक्राइब कराता है कि हम कॉमा सेबेटेट वैल्यू के साथ के सकते हैं एक को मतलब कि यह रो हो गई यह की रो गई यह मैक्जिम सैज्ड क्या हो सकती है तो डबल कोट्स के बीच में जैसे की स्टृंग को हम डिकले करते हैं उसी तरीके से है एक एक स्टिंगों ने इनिस तर्फ कर दिया sort कर दाना है extend Разब कि franchब करना है और चीया चाहिए सेकंड एक हैं रखेट को हो सकते कि क्यरेक्टर आज कि नहीं हो सकती है अब टूडी एरे के अंदर मुल्टिपल स्ट्रिंग को डिकले करना हमने देख लिया कि इसको कैसे करते हैं अब हम यह देखना है कि सबसे पहले हम देखते हैं अक्षे तो जैसे देखिए रो हो गई यह और कोलम हो गई यह तो जब भी इसको एक्सेस सबसे जो पहला होता है पहला कोडिनेट उसी के उपर मेमोरी लोकेशन अगर यह 65454 है तो इसके अंदर वन बाइवन एड होता हो चला जागा यहां तक कितना हुआ यह हो गया 456 789 10 11 12 13 मतलब कि 63 तक की मेमोरी लोकेट यहां पर हो चुकी है बहले ही आगे ब्लैंक है लेकि 63 तक की साइज कितनी है इसकी 10 और यहां से 64 से से स्टार्ट हुआ इसके अंदर और नुमेरी कि लेकर एड नाहीं होता जब कि यहां पर हमने कहीं भीकिश्जयुआ नहीं करा है नहीं करता ह। लिकश्ज जीरो होगा तो अपने पास बैड इस्टोर करके रखता है यह तो य लास्ट करेक्टर एरे जो होता है नल करेक्टर तो इस तरीके से टूडी वेरेबल टूडी करेक्टर करते हैं करते हैं आने वाले चेप्टर के अंदर हम दिस्स करेंगे कि मल्टीपल इस्ट्रिंग को पॉइंटर के साथ में कैसा असोशेट करते हैं ओके थैंक यू